Hello dosto, आपका एक बार फिर से स्वागत है Technical Broker की एक नई वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि block level elements और inline elements क्या होते हैं और उनके बीच का बेसिक difference क्या होता है। दोस्तों बस एक छोटा सा पॉइंट है जो मिस हो जाता है काफ़ी बार समझने में, लेकिन इस वीडियो में इसका सॉल्यूशन है हमारे पास। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो उसको SUBSCRIBE ज़रूर कर लें और वीडियो अच्छी लगे तो उसको LIKE & SHARE करना ना भूलें। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। Block level elements बेसिकली जब हम एच टी एम एल सीखते हैं शुरुआती में तो उसके टैग्स में क्या होता है कि शुरू में हमें समझ में नहीं आता कि कौन सा block level element है, कौन सा inline element है, तो उसको यूज़ करने में हमें काफ़ी दिक्कत आ जाती है। तो इसके लिए बहुत ही सिंपल शब्दों में ऐसा कह सकते हैं हम कि जो भी टैग, जो टैग यूज़ हम करते हैं उनको एलिमेंट्स भी बोलते हैं। तो जो टैग पूरी लाइन को घेर लेता है बिना उसका कोई भी यूज़ करे, मान लीजिए हमने उसमें केवल एक शब्द का यूज़ किया है, भले ही एक लेटर का यूज़ किया, लेकिन उसने क्या कर लिया है, पूरी लाइन को घेर लिया है। अब अगर हम उस टैग के बाहर कुछ लिखते हैं तो वो नेक्स्ट लाइन से पहले स्टार्ट नहीं होगा, उस लाइन में स्टार्ट नहीं होगा। तो दोस्तों वो जो सारे टैग्स होते हैं वो हमारे block level elements कहलाते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं पी टैग बता देता हूँ आपको। पी टैग क्या होता है, आप पी टैग कहीं पर भी लीजिए अपने एच टी एम एल पेज पर, वहाँ पे आप पी टैग के बीच में जो भी लिखेंगे वो तो आपका नॉर्मली लिखता चला जाएगा, लेकिन जैसे ही आप पी टैग के बाहर कुछ भी लिखेंगे तो वो आपका उस लाइन में नहीं आएगा जहाँ पे आपने लिखना छोड़ा है, उससे नेक्स्ट लाइन से शुरुआत होता है। तो इससे क्या पता चलता है कि पी टैग जो है वो एक block level element है। अब दोस्तों दूसरी चीज़ inline element क्या होते हैं। inline element में मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूँ। जैसे कि आपको फ़ॉन्ट को बोल्ड करना है या इटैलिक करना है, उनको स्ट्रॉन्ग फॉर्म में देना है या फिर उनको बिग साइज़ देना है, इसके लिए जो अलग-अलग टैग्स होते हैं बोल्ड के लिए बी, मैं बोल्ड का एग्जांपल दे देता हूँ। तो मान लीजिए आपने कोई पर्टिकुलर वर्ड मास्टर, उसको आपको बोल्ड करना है, तो आपने मास्टर के लेफ़्ट एंड राइट में टैग ओपन और टैग क्लोजिंग वाले टैग लगा दिए। तो दोस्तों क्या होगा कि मास्टर जो है सेम लाइन में ही बोल्ड हो जाएगा। अब जो मास्टर के पहले जो लिखा हुआ है या मास्टर के बाद जो लिखा है वो सेकंड लाइन से स्टार्ट नहीं हो रहा, वो उसी लाइन में अपना नॉर्मली जैसे लिखा था वैसे लिखा हुआ है। तो दोस्तों इसका मतलब क्या हो गया, ये जो बी टैग है ये block level element नहीं है, ये एक inline element है। इसके अलावा काफ़ी सारे inline element होते हैं। आई जो इटैलिक वर्ड्स के लिए यूज़ होता है, और block level elements में ये जो H one, H two, H three, ये सारे जो एलिमेंट होते हैं, टैग्स होते हैं, ये सारे ब्लॉक लेवल होते हैं। और भी काफ़ी सारे ब्लॉक लेवल और inline elements की मैं आपको कुछ एग्जांपल के लिए एक टेबल बना के दे देता हूँ, और आप चाहें तो गूगल पर भी इनके काफ़ी सारे अलग-अलग टैग्स होते हैं, आप उनको भी सर्च कर सकते हैं। तो दोस्तों इससे कंक्लूजन ये निकल के आया कि वो टैग्स या एलिमेंट्स जो कि पूरे लाइन को ऑक्यूपाई कर लेते हैं, भले हमने उसमें कितना भी कंटेंट लिखा हो या बिल्कुल कंटेंट ना लिखा हो, थोड़ा सा कंटेंट लिखा हो, लेकिन वो पूरी लाइन को ऑक्यूपाई कर लेंगे तो वो हो गए block level element. और वो टैग्स या एलिमेंट जो केवल उतना ही स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं लाइन में जितना कि उसके अंदर कंटेंट लिखा है, उससे ज़्यादा ऑक्यूपाई नहीं करते, उससे कम ऑक्यूपाई नहीं करते, तो वो हमारे क्या हो गए, वो inline element हो गए। यही इनके बीच का बेसिक difference होता है, इनका की पॉइंट यही है।
कि दोनों कितनी जगह स्पेस स्पेस कितना यूज़ करते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको अगर अच्छी लगी तो इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ जानकारी शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अब मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।